हलो गाईज इज नवीद इलेक्टरेशन आज के इस वीडियो में मैं आपको कम्प्लीट बताऊंगा कि कोई भी होम थेटर को आप बैटरी पे कैसे चलाएंगे मतलब कोई भी होम थेटर हो आप बैटरी पे चला सकते यह अपने गाड़िएों में भी लगा सकते सबसे पहले यहां देखो 301NFMU मतलब यह इसका एक model नंबर है यह इसलिए बता रहा क्यों बलतो इस model के home theater आलो और इंडिया में बहुत सी जगे पे आपको देखने मिल जाते और यह है इसका power supply और अभी यह जो मेरे हाट में देख रहे हैं यह है एक inverter इन्वेटर मतलब यह कोई UPS होई है कम्प्यूटर वाल होगा जो कम्प्यूटर के साथ इस्तेमाल करते तो वो कम्प्यूटर का UPS है आम दोर पे मतलब मोटी जुबान में इसको इन्वेटर भी बोल सकते और देख सकते यह on-off भी होता और यह अच्छा है गुट कंडिशन में बस इसके अंदर का जो बैटरी है ना वो खराब हो गया और यह कोई मामूल ही नहीं है देख सकते इंटर जैसे ब्रैंड का है मतलब स्वारी इंटेक्स कंपनी का ही है कोई ऐसा लोकल का चैना का आइटम नहीं है और इसके खास बात क्या है यहां पर देखेंगे तो यह एक दो तीन मतलब तीन आपको आउटपुट मिलेंगे और यह जो ब्लाक वाला वह जो देख रहे हैँ आप मेरे हाथ में यह वाला जो तृप्ण वाला प्लग है ये वाला पिन जो है ना ये एक input है मतलब इस से इसके जरीए जो हमारे inverter के अंदर जो बैटरी है वो बैटरी चार्ज होता और जब current चला गया मतलब बिजली कट हो गई तो ये तीन जो coupler से मतलब holders इसके जरीए हमको AC output मिलता और वो AC को हम चाहे तो इस तरह home theater चला सकते या फिर कुलर चला सकते है फ्रिज लाइट वगेरा मतलब कोई भी आपको जो बिजली के जरूरा थे वो आप इस से पूरी कर सकते होगे ये तो होगे आपको inverter का काम और ये inverter बताने की वज़े क्या है ना देखो यहाँ पर देखो ये फोटो के पास ये input देखो 230 voltage 50 heads मतलब 230 voltage input लेता है जो के हमारे घरों में आता 230, 240, 250 voltage तो ये input यहाँ तक लेता और output में 230 voltage दे देता है मतलब जितना input ले रहा है उतना बरबर output भी ये देगा तो इसकी ये खास बात है जिसकी वज़े से आज मैं इस वीडियो में आपको ये बता रहा और इसका दूसरा definition है ये home theater के उपर चाहे आपके पास कोई भी electronic item हो चाहे टीवी, fridge, cooler हर item के पीछे ये लिखावा होता कि ये चीज कितने current से चलेगी ओके तो यहाँ देख सकते AC in, AC 220 voltage to 240 voltage 50 hertz मतलब ये 220 से 240 voltage के बीच में अगर 5-10 कम जादा भी रहा तो भी ये चलेगी AC current से ओके और इसके बाद अगर य यहां देखेंगे तो यह आइरो के पास देखो, output 230 से 230 voltage 50 heads दे रहा और यहां left side में देखो हमारे home theater के उपर के पर केतना है, 220 से 240 और ये inverter दे रहा केतना 230 मतलब 220 और 230 40 के बराबर है, मतलब बीच में है, इसका मतलब जतना आपके home theater को current चाहिए, यह हमारा home theater उतना आपको current दे देगा, तो इसकी यह खास बात थी, इसकी वज़े से मैं आज यह वीडियो बना रहा है, इस home theater के उपर, और यह UPS inverter के उपर, ओके उसके बाद यह चार स्कुरू है, तो सबसे पहले हम लोग यह चारो के चार स्कुरू को खोल लेंगे, खोलने के बाद इसके अंदर का जो बैटरी है ना, असल में वो खराब हो गया, मतलब बैटरी फेल हो गया, तो उसको क्या करेंगे, बैटरी चेंज करेंगे, या फिर बैटरी दुसरी लगाएंगे, उसके लिए आपको यह वीडियो पूरा देखना पड़ेंगा, और यह वीडियो थोड़ा सा लंबा है, मगर आप इस वीडियो को पूरा देख लो मैं गैरंटी दे रहा हूँ आपको 100% पूरे के पूरे डवट किलियर हो जाएंगे और आपको होम ठीटर या फिर ये जो भी है मसला आपको समझ आ जाएगा और जब इसकी बैटरी हम बाहर निकालेंगे तो यहाँ देखो 12 उल्टेज 7 एमपेर मतलब 12 उल्टेज की बैटरी है और ये जो 7 एमपेर है ना ये बैटरी छोटी होने के वज़े से एमपेर छोटा है मतलब कम है अगर बड़ी बैटरी लगा दिये तो ये एमपेर जादा भी इसको लगा के इस्तेमाल कर सकते हो कि तो वह जो अभी हम बैटरी निकाले वह तो खितव ख़राब है और इसके जो दो वाइरे मतलब बलाक एंड रेड ये इसके मैन वाइरे मतलब मैन पावर सप्लाई है तो अभी क्या करेंगा ये बैटरी तो निकाल लिये और यहाँ पर यह जो motherboard देख रहे हैं मतलब यह CPU, motherboard यह जो combo है ना इसको हमको कोई छेड़-छाड़ करना नहीं है तो इसको side में रख दो और यह जो transformer देख रहे हैं यह हमारा important unit मतलब DC से AC बना के देता है और यह जो 2 wire है red and blue इन दो wire हो से हमारा AC current output होता और हम और current को ले सकते इन तीनों holders है मतलब यह जो 3 pin holders है इन 3 pin holders की मदद से हम output ले सकते AC यहाँ पर देख सकते लिखा हुआ output 230 watt 50 hertz 360 watt मतलब 360 watts के चीजें तक आप चला सकते चाहे फ्यान, light और TV, cooler, fridge जैसे चीजें भी आप इस पर चाहो तो चला सकते 360 watt तक ओके तो उसके बाद क्या करने है देखो यह जो black वाला wire इसके साथ लगा हुआ है यह जो wire है यह हमारा input है input मतलब अगर आप इसको guardian के अलाव अगर आप इसको घरों में यूस करे ना तो इसमें input देना पड़ता है क्यों बोले तो यह जो input हम देंगे current इसकी मदस से हमारी battery charge होगी और जब current चले गया मतलब बिजली चले गई जब जाके battery में जो current है उससे आपको AC supply देगा तो अभी हम इसको गाड़ी में लगाने वाले है तो उसके बाद एक green color का wire भी है देख सकते हैं यह है हमारा अर्टिंग wire जो मतलब AC का अर्टिंग DC वाला ने AC में भी अर्टिंग होता बहुत से लोगों को शायद मालूम होगा तो इसको भी निकाल दिया हम निकालने के बाद क्या है देखो और एक wire यहाँ पे बज़ गया हमारा blue वाला तो यह देख सकते हैं एक शाकेट के अंदर तीन wire है green है और एक grey है और एक blue है तो green and grey दोनों को निकाल दिया हम है अब क्या करेंगे यह blue wire को निकालना है ना तो सबसे पहले समझो कि यह wire जा रहा कहा है देख सकते हैं यह शाकेट में जा रहा मतलब यह coupler में जा रहा तो अब हम coupler को छेड़ चाड़ नहीं करेंगे बस इसके अंदर का जो blue वाला wire है इसको बीच में से काड़ देंगे मतलब दो टुकडे कर देंगे और यह जो input का wire है हमारा अब यह हमारा UPS से अलग हो गया अब इसकी हमारा को कोई जरूरत नहीं है तो क्या करना है यह wire को एक गठा करो मतलब चुटा करके बाजू फेक दो अब इसकी आपको कोई जरूरत नहीं है और यह battery की भी आपको जरूरत नहीं है यह wire की भी जरुवत नहीं है क्यों बोलतो हम अपनी गाड़ी की जो बैटरी है डिरक्ट उसको इस्टेमाल करेंगे उसके लिए आपको ऐसे दो wire ले लेना है red and black मतलब plus and minus positive negative दो wire ले लेना है लेने के बाद उसको थोड़ा सा हलका सा छिल लेना है मतलब अभी जैसे आप स्क्रिन पर देख रहे हैं थोड़ा सा हलका सा इसे छिल लेना है यह इसलिए छिलना है क्यों बोले तो हम इसको soltering करेंगे हमारी बैटरी की जो wire थी देखो अभी यह जो हमारा UPS है इसका क्याप निकालने के बाद वो दो wire ढूंड़ना है आपको जो बैटरी से लगे हुए थे मतलब यहाँ देखो यह red color का और black color का यह जो दो color के wire है यह थोड़े मोटे wire भी है heavy वाले है क्यों बोले तो यह battery की main supply है तो इसके उपर जो tape लगा हुआ है rubber वाला तो इसको थोड़ा सा आपको काट लेना है काटने के बाद यह rubber को निकाल दो निकालने के बाद आप चाहे तो यह wire को यह उपर के जो clip है उसको काट के wire जोड भी सकते या फिर मैं अगर suggest करूँ तो ऐसा वा जैसा भी आप अपने screen पर देख रहे है ऐसा soltering कर लो अगर ऐसा आप soltering कर लेंगे ना तो यह जादा बंदो बस हो जाएगा मतलब अच्छा मजबूती से आपको यह लाक कर देगा wire को ओके फिर उसके बाद क्या करेंगे red color का जो wire है उसको red के साथ जोड देंगे मतलब यह हमारा positive wire हो गया plus वाला wire ओके यह एक wire हो गया अब क्या करेंगे उसके बाद यह जो दूसरा wire है black वाला negative मतलब अर्थिंग wire भी बोल सकते नेगेटिव wire को नेगेटिव से जोड देंगे मतलब लाल के जगा लाल काले के जगा काला दो wire जोड दिए अभी यह दो लगा के बता रहा और उससे पहले क्या करेंगे जो हम soltering किये थे या फिर giant करेंगे आप तो इसको अच्छे से tape मार देना है और अभी जो बैटरी देख रहे आप यह बैटरी है तो भी चलता इससे चोटी बैटरी है तो भी चलता या फिर इससे बड़ी बैटरी है तो भी problem नहीं है मगर सिर्फ 12 voltage की बैटरी एंपियर से कोई मतलब नहीं है एंपियर कम हो या जादा हो फिर उसके बाद क्या करेंगे यह जो wire है हम लोग अलग से soltering यह उसको एक छोटी से घीटी मार देना है मारने के बाद अभी जैसा स्क्रीन पे देख रहे है आप देखो हम बोले तो देखो इसके अंदर से हम बैटरी निकाल दिये मतलब इसके अंदर जो भारी भर कम उजन था वो वजन निकल गया अब यह यूपियस जो है हमारा हलका हो गया तकरीबन यह आदा किलो से एक किलो के बीच अब इसका उजन है अब क्या करेंगे जो दो wire है प्लेस इसा शाट आएगा इसा मतलब इसा चेट चेट करके थोड़ा सा शाट आएगा तो आपको डरना और घबराना नहीं है बस आपको लगा देना है लगाने के बाद अभी यह जो देख सकते हैं यह पलठाने के बाद अब यह जो green वाला button है अगर आप इसको दबाएंगे यह on हो गया देख सकते हैं यहाँ पर एक LED ब्लिंक हो रहा मतलब यह on हो गया और यह जो UPS है ना यह आपको नया लेने की ज़रुवत नहीं है कोई भी computer की दुकानों में यह 5,700,200,300 रुपे में मिल जाता second hand में खरीद लो या फिर अगर आपको नया खरीदना है तो इसी वीडि LED ब्लिंक हो रहा मतलब हमारा inverter जो है चालो हो गया अब इसको एक बार मुबाइल में लगा के गाना बजा के बताओंगा मैं अब देखो एक बार तो 100% जन्यून है और यह कोई फ्राउड नहीं है अब मैं खुद परसनली इन चीजों पे investigate करता मतलब मैं खुद research करके फिर और एक बात देखो यहां जैसे मैं प्लग निकाल दूँ देख सकते लाइव है प्लग निकाल दिया हमारा बंद हो गया मतलब 100% आपको जो भी है मैं clear cut समझा दिया बता दिया तो अगर आप यहां तक यह वीडियो देख लिए तो आपको मुबारक हो आपको यह वीडियो 100 परसेंट किलियर समझ में आ गया अब काम की बात करेंगे आप चाहे तो इसको बाइक आटो लारी कार बस ट्राक्टर जेसीपी इनोवा सकार्पियो और जीब थार कोई भी गाड़ी हो आपके पास लगा सकते तो इस वीडियो में मैं आपको बजा जाटो में लगा के के लिए आपको क्या करना है गाड़ी के पीछे ये जो होल लाग टेकर है हर गाड़ी में ये होल रहता चाहे आपकी पास तूर ये वैर के पास क्या करना है अपको keeping quo देना है रखने के बाद यह जो दो डोड़े थे हम लोग प्लिस और मैनस के लिए ये दोड़ को क्या करे वायांगी तो आप क्या करेंगे गाड़ी के पीछे आएंगे दोर कोलेंगे दोर खोलेंगे बाद देख करो ढलत देख सकते हैं द्लत टैंक की उपर हमारे वI athlet हो आ उसके उपर से अपको एखने को मिल जाती है तो आपको क्या करना है यह जो वायर है वायरिग की भी बोल सकते खायर जो भी हो और इसके साथ यह जो मेरे हाथ में देख रहे हैं मोटा वाला यह हमारा प्लेस वैर मतलब जो बैटरी से आ रहा चाहे तो आप यहां से देओ या फिर यह दो वैर ले जाके सीधा बैटरी से जोड़ दो तो आप क्या करेंगे यह जो रेड़ वा पाइल के स्टोरों में मिल जाता यह पांस साथ रुपया दस रुपय में एक मिल जाता तो ऐसे वाले आपको दो क्लिप खरीद लेना है खरीदने के बाद अभी जैसा स्क्रीन पर देख रहें बिलकुल ऐसा ही क्या करना आपको सबसे पहले प्लेस वाली वैर को बना लेना ह ऐसा होके तो एक वेर हमारी जोड़ दिये अब क्या करेंगे उसके साथ ये जो मैनस वाला वेर है नेगेटिव नेगेटिव वेर भी सेम रखना है और प्लेस वाला जो वेर है उससे थोड़ा हलका सा बड़ा करना है नेगेटिव वाला मतलब प्लेस वेर से थोड़ा बड़ा हार था तो यहां पर अर्टिंग लगा दिया हमें बोल्ट खोलने के बाद और उसके बाद देखो बारा नंबर का बोल्ट खोलके यहां अर्टिंग लगा दिया और यहां पर लगा दिया हम लोग में वेर मतलब प्लेस वेर यहां पर सेल्फ मोटर से जोड दिये आप चाहे त और ये UPS को एक बार चालू करेंगे, देख सकते साउंड आ रहा, और LED हमारा ब्लिंक हो रहा, तो आपका 100% काम हो गया, आप चाहे इसके पर आप होम थेटर लगाओ, या कुछ भी, कुछ भी, कुछ भी लगाओ आपकी मर्दी, ओके फिर आप क्या करेंगे, ये होम थेटर का ये होम थेटर यूस करने से UPS का जो बैटरी है, देख सकते अभी UPS बंद कर दिया हम, तो हो सकता आप भूस से लोग डरेंगे, के भाई आरे बैटरी डाउन हो गया तो कैसा, भाई आइसी कोई बात नहीं है, क्यूं मोले तो हर गाड़ी के इंजन में एक चार्जर रहता, जो गाड़ी के बैटरी को चार्ज करता, तो वो चार्जर आपकी बैटरी को चार्ज करता रहेगा, और आपका होम थेटर हो, या फिर आप टीवी, फ्रिज, कुलर, कुछ भी लगाना चारे गाड़ी में, लगा करते हैं, तो ये था वीडियो, मुझे उम्मीद है, कि आप तमाम को क्लियर कट और अच्छे से समझ में आ गया होगा, अगर आपको ये यूपियस या इन्वेटर खरीदना है, तो सबसे पहले अपने कम्पिटर के जो जो दुकाने होते ना, वहाँ पे पूछ लेना, दो चार सो, पांस सा सो में आपको मिल जाता, या फिर सेकर्ड एन्वेटर की दुकानों में भी मिल जाता, अगर आप नया खरीदना चारें, तो कोई प्राबलम नहीं है, इसी वीडियो के नीचे लिंक है देखो डिस्क्रिप्शन में, चाहे तो आप खरीद सकते हैं, और एक बात अगर आप लोग थोड़ा बो कामेडी वीडियो में भी इंटरेस्टेड है, तो अभी ये जो दो वीडियोस आ रहे अपके स्क्रिन पर, ये भी मेरे अपने ही चैनल के है, तो इस वीडियो को भी एक बार क्लिक करके देख लो, पसंद आया तो लाइक करना नहीं तो लाइट लेलो छोड़ दो, तो इस वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स वीडियो में, जब तक के लिए जहिद